हेलो बच्चों, आज हम class 8 की बुक हनी ड्यू का lesson 6 this is Jody's fawn, this is Jody's fawn पढ़ेंगे और इसके ऑथर हैं Marjorie Kinnan Rawlings. ठीक है, तो सबसे पहले हम जानेंगे this is Jody's fawn का मतलब क्या है। तो जोडी एक बच्चे का नाम है और फॉन होता है हिरन के बच्चे को कहते हैं। ठीक है, तो ये जोडी के, जोडी का फॉन है, यानी कि जोडी का हिरन का बच्चा है। ठीक है, see the before read. Often instead of rushing to the doctor to treat a small cut or burn, we find quick and effective cures using things available at home. अक्सर ऐसा हो जाता, होता है कि बजाय हम डॉक्टर पे भागने के, जो छोटे-छोटे कट हम लोग को लग जाते हैं या फिर जल जाते हैं या छोटा सा कोई कट लग जाता है बॉडी में, तो बजाय डॉक्टर के दिखाने के हम उसको जल्दी से और इफ़ेक्टिव वे में, बहुत प्रभावशाली ढंग से उसको क्योर करते हैं घर की पे जो अवेलेबल चीज़ें होती हैं उनसे। Can you think of some such home remedies for, क्या तुम ऐसे जो होम में रेमेडीज़ अवेलेबल होते हैं क्योर करने के, तो क्या आप ऐसे बारे में, उसके बारे में सोच सकते हो? A cut on your knee, अगर आपके घुटने पे चोट लग जाए तो घर पे, घर में अवेलेबल चीज़ों से कैसे उसको क्योर करना है। A burn on your arm, अगर हाथ में जल जाए। अ बी स्टिंग, अगर कोई आपको मधुमक्खी डंक मार दे, स्टिंग होता है डंक, तो आप कैसे ट्रीट करेंगे। In this story Jody's father has been bitten by a rattle snake. Rattle snake होता है जो उस जहर वाला सांप होता है, विषधर सांप होता है उसको। तो इस स्टोरी में जोडी के पापा जो है उनको एक जहरीले सांप ने काट लेता है, काट लिया है। He quickly kills a doe and uses its heart and liver to draw out the poison. तो वो जल्दी से एक डो को मारते हैं। डो होते हैं हिरनी को कहते हैं, ठीक है, एक फीमेल हिरन जो होता है उसको डो कहा जाता है। वो जल्दी से एक हिरनी को मारते हैं और उसके दिल, उसका हार्ट और उसका लीवर, ठीक है, उसका लीवर उस पॉइजन को बाहर निकालने के लिए यूज़ करते हैं। यानी कि वो कोई एक ऐसा क्योर जानते थे जिससे हिरनी के हार्ट और उसके जिगर, लीवर से जहर, जो सांप का जहर है उसे बाहर निकाला जा सकता है, तो इसलिए वो जल्दी से एक हिरनी को मारते हैं। Jody's wonders what will happen to the little fawn left without mother. और जोडी जो एक छोटा सा बच्चा है वो सोचता है कि अब उसके जो, अ, फॉन का क्या होगा, उस हिरन के बच्चे, हिरनी के बच्चे का क्या होगा जो अपनी माँ के बगैर छूट गया है, है ना, क्योंकि हिरनी को तो मार दिया लेकिन अब उस बच्चे का क्या होगा, तो हम आज इस कहानी में पढ़ेंगे। Jody allowed his thoughts to drift back to the fawn.
He could not keep it out of his mind. He had held it in his dreams, in his arms. He slipped from the table and went to his father's bedside. Penny lay at rest. His eyes were open and clear, but the pupils were still dark and dilated. See the difficult word first. Drift होता है, ड्रिफ्ट बैक मतलब वापस जाना, वापस जाना, है ना। यहाँ पर देखिए लिखा भी है टू गो बैक। और स्लिप्ड होता है कि बिना आवाज़ किए कहीं सरक जाना, है ना। स्लिप्ड फ्रॉम द टेबल मतलब कि बिना आवाज़ किए चुपचाप सरक गए, उसको स्लिप्ड कहेंगे। और डायलेटेड का मतलब होता है इनलार्ज, फैली हुई। So we see the explanation. Jody, Jody allowed his thoughts to drift back to the fawn. और जोडी जो है अपने विचारों को अलाउ करता है कि उस, वो बार बार उस हिरन के बच्चे पर जाए, यानी कि जोडी बार बार जो है उस हिरन के बच्चे के बारे में सोच रहा है। He could not keep it out of his mind, वो उसको अपने दिमाग से निकाल नहीं पा रहा है। He had held it in his dreams, in his arms, और वो महसूस कर रहा है उसको हिरन के बच्चे के बारे में, अपने सपनों में सोच रहा है, अपनी बाहों में सोच रहा है उसको। He slipped from the table and went to his father's bedside. वो टेबल से बिना आवाज़ के उठा और अपने पापा के पास गया जो कि बेड पे लेटे हुए थे। Penny lay at rest. Penny उसने अपने फादर को कहा है और वो आराम कर रहे थे। His eyes were open and clear, उनकी आंखें एकदम खुली हुई थी और साफ थी। But the pupils were still dark and dilated, लेकिन जो उसकी आँख की पुतली थी, प्यूपिल कहते हैं आँख की पुतली का जो काला हिस्सा होता है ना, वो जो है अभी भी डार्क थी और डायलेटेड थी, फैली हुई थी, है ना। और वो इस तरह पे क्यों लेटे थे? क्योंकि थोड़ी देर पहले ही उनको सांप ने काटा था ना। Jody said, how are you feeling पा पापा आप कैसा फील कर रहे हैं, कैसा महसूस कर रहे हैं? जस्ट फाइन सन। अब मतलब उन्होंने कहा कि हाँ मैं ठीक महसूस हूँ कर रहा हूँ। Old death has gone thievingly elsewhere but wasn't it a close shave. और वो कह रहे थे, उन्होंने कहा कि जो मृत्यु थी या जो सांप के काटने से उनको आ सकती थी, हैज़ गॉन थीविंग एल्सवेयर, कहीं और चली गई है। But wasn't it a close shave, कि और क्या मैं बाल बाल नहीं बच गया? वाजंट it a close shave होता कि वो बाल बाल बच गए बिल्कुल सांप के काटने से। Penny said, I am proud of you boy, the way you kept your head and did what was needed. और उनके पापा कहते हैं कि मुझे तुम पर गर्व है क्योंकि जिस तरह से कठिन परिस्थितियों में तुमने धैर्य और संयम से काम लिया जो कि आवश्यक था उस समय, तो तुमने बहुत अच्छे से काम किया धैर्य के संग। Keep your head, you kept your head and, तो ठीक है ना, तो इसका मतलब है कि तुमने बहुत ही धैर्य से काम लिया। See the next page.
पा यस सन, और उसने अपने फादर को पा कह के वो एड्रेस कर रहा है। और उन्होंने कहा बेटा पा, do you recollect the doe and the fawn, और कह रहा है कि क्या आपको उस हिरन के बच्चे की और उसकी हिरनी जो उसकी माँ थी उसको आप याद कर पा रहे हैं? ये, ये देखो, ये इमेजिन कर रहे हैं ना ऐसे हिरन का बच्चा, ये जोडी है, उसके फादर बिस्तर पर लेटे है ना, सांप ने काटा था ना, हमने पढ़ा था अभी। I can never forget them, the poor doe saved me, that's certain. No, और उसके पापा ने कहा कि नहीं, मैं उनको कभी नहीं भूल सकता, उस बेचारे हिरनी ने मुझको बचाया है और ये निश्चित है, that's certain. पा the fawn may be out there yet, it might be hungry and very scared. और उसने जॉडी ने कहा कि पापा कि वो फॉन जो है हिरन का बच्चा अभी भी बाहर होगा और वो शायद भूखा भी हो और डरा हुआ हो, स्केयर, I suppose सो। उसके पापा ने कहा कि हाँ मुझे ऐसा लगता है, हो सकता है। पा I am a big boy now and don't need to drink milk, why don't I go and see if I can find the fawn. और उसने कहा कि पापा अब मैं बड़ा लड़का हो गया हूँ, अब मैं दूध नहीं पीता हूँ, मैं यानी कि मैं दूध पीता बचा नहीं हूँ, तो क्या मैं बाहर जाके उस हिरन के बच्चे को ढूंढ सकता हूँ, एंड ब्रिंग it here, और उसको यहाँ ला सकता हूँ, एंड रेज it, और, और रेज it का यहाँ मतलब है कि उसको पाल वाल पाल के बड़ा कर सकता हूँ। Penny lay quiet staring at the ceiling, और उसके पापा जो थे वो चुपचाप लेटे रहे और स्टेयरिंग होते घूरने को कहते हैं, और घूर कर सीलिंग छत पे देख रहे थे, है ना, सीलिंग होती है ना जहाँ पंखा लगा होता तो उस तरफ घूर रहे थे। Boy you have got me hemmed in, और हैम्ड इन कहते हैं, देखिए यहाँ पर लिखा भी है कि caught in a situation where one cannot say no, ठीक है, कि एक ऐसे सिचुएशन में फंस जाएँ तो जिसमें कोई ना ना कह सके, है ना, कि उसको झक मार के हाँ ही कहना पड़े। तो कह रहे हैं, तो उसके पापा कहते हैं बेटा तुमने मुझे जो है ऐसी सिचुएशन में फंसा दिया है कि मैं नहीं नहीं कह सकता। क्यों नहीं नहीं कह सकते थे? क्योंकि उस हिरन के बच्चे की माँ की वजह से ही उनकी जान गई, बची थी, है ना, ना तो सांप का जहर का असर से वो उनकी डेथ हो सकती थी। It won't take much to raise it पा, it will soon start eating leaves and acorn. Acorn होता है कि छोटे छोटे भूरे रंग के नट होते हैं, उनको एक्रोन कहते हैं। देखिए यहाँ पर लिखा भी है स्मॉल ब्राउन नट्स। और वो फिर वो बेटा कहता है उनका जॉडी कि it won't take too much to raise it, कि उसको ज़्यादा बड़ा करने में ज़्यादा जो है नहीं लगेगा, मतलब पैसा भी लगता है और मेहनत भी लगती है ना। तो कहते हैं कि it won't take too much, उसको बड़ा करने में ज़्यादा पैसा और नहीं लगेगा।
It will soon start eating leaves and acorn और बहुत जल्दी ही पत्तियाँ और ब्राउन नट खाने लगेगा। You are smarter than boys of your age और उसके पापा कहते हैं तुम अपने एज के और लड़कों की अपेक्षा काफ़ी स्मार्ट हो। We took its mother and it wasn't to blame हम लोग, हमने उसकी माँ ले ली है मतलब कि हिरनी, है ना? और and it wasn't to blame इसमें उसका दोष नहीं है, उस हिरन के बच्चे का तो दोष नहीं है। Surely it seems ungrateful to leave it to starve और वो कहते हैं हाँ वाकई में अगर हम उसको भूखों रहने छोड़ देंगे तो काफ़ी यह अनग्रेटफुल बात होगी कि हम उसका आभार नहीं व्यक्त कर रहे हैं ना। वो छोटा सा बच्चा छूट गया है और उसकी मम्मी को मार दिया अपनी जान बचाने के लिए, तो कह रहे हैं कि अगर ऐसा हम उसको भूखा रहने के लिए छोड़ देते हैं तो वाकई ये गलत होगा और हमको उसका आभार व्यक्त करना चाहिए। Son I can't say no to you और कहना कि बेटा मैं तुमको नहीं नहीं कह सकता। I never thought I would live to see another day और मैंने तो कभी सोचा भी नहीं था कि मैं दूसरा दिन देखूंगा, क्योंकि जब सांप ने काटा तो उनको लगा होगा कि अब वो बचेंगे नहीं। Can I ride back with Mill Wheel and see if I can find it और उन्होंने कहा उस जॉडी ने, क्या मैं जो हूँ मिल व्हील के संग जा सकता हूँ मैं उसकी राइड करके घोड़े पे, है ना? And see if I can find it और देखता हूँ कि अगर वो मिल जाए फ़ोन, है ना? Tell your ma I said you can go अपनी मम्मी को बता दो और मैं कह दूँगा कि हाँ कि तुम जा सकते हो। तो पता वो कह रहे हैं कि अपनी मम्मी को बता के जाओ, मैं भी उनसे कह दूँगा। He sidled back to the table and sat down. His mother was pouring coffee for everyone. और सिडलेड बैक होता है कि एकदम दुपक कि वो वापस आया चुपचाप और टेबल पे और बैठ गया। और उसकी मम्मी जो थी सबके लिए कॉफ़ी पलट रही थी ना, कप्स में कॉफ़ी पोर कर रही थी, यानी कि केतली से सब कॉफ़ी एक कप्स में डाल रही थी। He said Ma papa says I can go bring back the fawn. और उसने अपने कहा कि मम्मी पापा कह रहे हैं कि मैं उस हिरन के बच्चे को ला सकता हूँ। She held the office pot in midair. What fawn? और जब वो उनकी मम्मी ने सुना तो वो कॉफ़ी का जो पॉट था ना, बर्तन, उसको हवाई में, उनका हाथ हवाई में रुक गया, यानी कि वो एकदम अवाक रह गई, है ना, कि what fawn, क्या हिरन का बच्चा? The fawn belonging to the doe we killed, we use the doe's liver to draw out the poison and save papa. और जॉडी ने कहा कि जो वो फॉन जो है वो उस हिरनी का बच्चा है जिसको हमने मार दिया है और जिसके कि लिवर को पापा ने अपना पॉइजन निकालने के लिए यूज़ किया था और सेव किया था पापा को।
She gasped, और वो जो थी गैस्प्ड होता है कि बहुत चम अचंभित हो गई, बहुत चकित हो गई। वेल फॉर पिटी सेक, तो कहती हैं कि हाँ अब दया तो दिखानी थी ना, पिटी सेक मतलब दया आई उनको भी आई होगी। क्या हालाँकि वो मन से नहीं कर रही थी, यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि उनका मन नहीं था कि वो लाने का, लेकिन जो है अब चूँकि अब उसकी मदर को मारा था तो लाना ही था। Pa says it would be ungrateful to leave it to starve. और वो जॉडी कहता है कि पापा कहते हैं कि ये बहुत ही आभार व्यक्त ना करना होगा कि अगर हम उसको भूखा रहने के लिए छोड़ देते हैं। डॉक विल्सन सेड, और एक कोई डॉक विल्सन नाम का आदमी है, वो कहता है दैट्स राइट मैम, और वो भी जॉडी की माँ से कहता है कि हाँ ये बिल्कुल सही है। Nothing in the in this world comes free, comes quite free, और इस दुनिया में कुछ भी फ्री में नहीं आता है, यानी कि हर चीज़ की आपको पे करना पड़ता है। अब यानी कि अब उसकी मदर को मारा है अपने जीवन बचाने के लिए, तो आपको उसके बच्चे को देखना पड़ेगा। The boy's right and his daddy's right, और लड़का भी सही है और उसकी पापा भी सही हैं। ये सब कोई डॉक विल्सन नाम के आदमी है वो कह रहे हैं। Mill Wheel said he can ride back with me, I will help him find it. और मिल व्हील ने कहा कि जो है वो मेरे संग घोड़े पे चल सकता है और मैं उसको ढूँढने में मदद करूँगा। नहीं ठीक है। She set down the pot helplessly, और उसने जो है बहुत बेचारी हेल्पलेसली, बिल्कुल कोई जैसे कि कोई मदद ना कर रहा, बिल्कुल असहाय, और उसने जो कॉफ़ी का पॉट था वो रख दिया, है ना। Well if you will give it your milk we have got nothing else to feed it. ठीक है, लेकिन और उसकी मम्मी कहती है कि if you will give it to your milk, कि तुम अगर अपना दूध जो है जो तुम पीते हो वो उसको दे दोगे तो we have got nothing else to feed it, तो अदरवाइज़ कि उनके पास कुछ भी उसको फीड कराने के लिए नहीं है, यानी कि वो पैसा नहीं खर्च करना चाह रही हैं, है ना, उस हिरन के बच्चे पर। Mill Wheel said come on boy, और देखिए ये मिल व्हील है जो फोटो में बैठा हुआ है घोड़े पे। Said come on boy we have got to get riding, और उन्होंने कहा बेटा आओ और हम लोग राइड करते हैं। Ma Baxter asked anxiously you will not be gone long, और माँ बैक्स्टर यानी कि उनकी मदर ने ही कहा कि भैया बहुत ही एंशियस होके कि भैया ज़्यादा दूर नहीं जाना, you will not be go long.
Jody said I will be back before dinner for sure. उसने कहा कि भैया मैं डिनर से पहले वापस आ जाऊंगा। Mill Wheel mounted his horse and pulled Jody up behind him. और मिल व्हील जो था वो अपने हॉर्स पे चढ़ा और and pulled Jody up behind him, और अपने पीछे जो है जॉर्डी को बैठा लिया। आप फोटो में देख रहे हैं ये मिल व्हील है जो हैट लगाए है और पीछे जॉर्डी बैठा हुआ है। और जब उसकी मम्मी ने कहा कि भैया ज़्यादा दूर नहीं जाना, उसने कहा कि मैं रात को डिनर से पहले आ जाऊँगा। He said to Mill Wheel, do you think the fawn is still there? और जॉर्डी ने मिलव्हील से रास्ते में पूछा कि तुम्हें लगता है कि फॉन हिरन का बच्चा अभी भी वहाँ होगा? Will you help me find him? क्या तुम मेरी मदद करोगे उसको ढूंढने में? We will find him if he is alive. और मिलव्हील ने कहा कि हम उसको, अगर वो ज़िंदा हो है तो हम उसको ढूंढ लेंगे। How you know it is a he? और तो वो कहते हैं कि मिलव्हील ने उससे पूछा तुम्हें कैसे मालूम कि वह ही है, यानी कि वो उसका जेंडर जो लिंग है वो मैस्कुलिन है, ये तुमको कैसे मालूम, तुम उसको ही क्यों कह रहे हो, शी क्यों नहीं कह रहे हो? So see the next page. The spots were all in a line. On a doe fawn pa says the spots are every which way और every which way in different direction. तो, तो कहता है कि वो ही मैं वो मेल हिरन है, है ना, कि मैं इसलिए जानता हूँ कि उसके, उसके जो स्पॉट्स है हिरन के जो पीठ पे जो स्पॉट होते हैं धब्बे काले, तो वो एक ला, इन ए लाइन, वो सब लाइन में है। ऑन ए डो फॉन, और अगर कोई फीमेल हिरन का बच्चा होता है तो पापा कहते हैं कि उसके जो स्पॉट्स होते हैं वो हर डिफरेंट डायरेक्शंस में होते हैं। और जबकि एक मेल, हम कैसे पहचानेंगे कि अगर मेल हिरन का बच्चा है कि एक छोटी मतलब वो हिरन का बच्चा जो है लड़की है कि लड़का है, तो फिर लड़की जो अगर फीमेल होगी, फीमेल हिरन होगी तो उसके छोटे बच्चे के स्पॉट्स डिफरेंट डायरेक्शन में होंगे, लेकिन मेल हिरन के बच्चे फ़ॉन के एक इस एक डायरेक्शन में स्पॉट होते हैं। तो ये उसके पापा ने उसको बताया था, तो इससे वो पहचान गया। Now see the second part. Jody gave himself over to thoughts of the fawn. They passed the abandoned clearing. See the difficult word? Clearing होता है कि एक जंगल में अगर कोई ऐसी जगह मिल जाए जो काफ़ी ओपन हो, है ना, थोड़ी सी खुली जगह है, तो वो क्लियरिंग होती है। और अबेंडन होता है कि बिल्कुल डिजर्टेड, उजाड़ पड़ा हो, जो सुनसान एकदम। Jody gave himself over to thoughts of the fawn. और जॉडी जो है वह उस, उस हिरन के बच्चे के बारे में सोच रहा था। और they passed the abandoned clearing, और एक कोई डिजर्टेड ओपन एरिया था वो उससे पास हुए, उसके थ्रू निकले। He said cut to the north Mill Wheel.
It was up here that Pa got bitten by the snake and kill the doe and I saw the fawn. और उसने मिलवील से कहा जॉडी ने कि नॉर्थ की तरफ कट करो, और क्योंकि यहीं पर पापा को स्नेक ने काटा था और पापा ने उस हिरनी को मारा था, जो कि, और वहीं पर मैंने उस हिरन के बच्चे को देखा था। तो वो नॉर्थ की तरफ मुड़ने के लिए कहता है। Suddenly Jody was unwilling to have Millwheel with him. और अचानक जोडी को ऐसा लगने लगता है कि वो मिलवील उसके संग ना हो, है ना, वो नहीं चाह रहा था कि मिलवील उसके संग हो। If the fawn was dead और could not be found, he could not have his disappointment seen. और उसका कारण क्या था कि वो मिलवील को अपने साथ नहीं चाह रहा था कि अगर वो कहते हैं कि फ़ॉन जो है वो हिरन का बच्चा अगर मर गया होगा, है ना, क्योंकि मरने के चांसेस, क्योंकि अकेला बच्चा अगर छूटा हुआ है तो बच्चे जंगली जानवर होते हैं जंगल में, तो मार सकते हैं उसको। तो कहते हैं कि अगर फ़ॉन मर गया होगा और कुड नॉट बी फाउंड, या फिर वो लोग उसको ढूंढ नहीं पाए, तो he could not have his disappointment seen. तो वो अपनी निराशा जो है उस मिलवील को नहीं दिखाना चाहता। डिसअपॉइंटमेंट होता है निराशा। And if the fawn was there, और अगर फ़ॉन वहाँ पर है हिरन का बच्चा, the meeting would be so lovely and so secret that he could not endure to share it. तो जो जॉडी की मीटिंग उस हिरन के बच्चे के संग होगी तो वो इतनी प्यारी होगी और इतनी सीक्रेट होगी, यानी कि सिर्फ हिरन के बच्चा और जॉडी और कोई नहीं है, तो वो उस प्यारे पलों को मिलवील के संग शेयर नहीं करना चाहता था। तो दोनों ही सिचुएशंस में उसको मिलवील अपने साथ नहीं चाहिए था कि अगर हिरन का बच्चा मर गया होगा या फिर उसको ढूंढ नहीं पाए तो उससे बहुत निराशा होगी, तो वो अपनी इस निराशा को भी मिलवील को नहीं दिखाना चाहता था। और दूसरी तरफ अगर जब उसको वो हिरन का बच्चा मिल जाएगा तो वो इतनी अच्छी मीटिंग होगी, वो इतना खुश हो जाएगा कि वो उन पलों को किसी दूसरे के संग शेयर नहीं करना चाहेगा। तो दोनों ही सिचुएशन में उसको मिलविल नहीं चाहिए था। He said it is not far now but the scrub is very thick for a horse, I can make it on foot. और वो उसने बहाना बनाया कि जो है अब ज़्यादा दूर नहीं है, इट्स नॉट फार नाउ, ज़्यादा दूर नहीं है। द स्क्रब कहते हैं छोटी झाड़ी को, और जो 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 झाड़ियाँ इतनी मोटी हैं, इतनी थिक हैं, इतनी घनी हैं कि एक घोड़े के लिए कि I can make it on foot, कि मैं पैदल जा सकता हूँ, यानी कि घोड़ा उन झाड़ियों में नहीं चल पाएगा इतनी घनी झाड़ियों में, और मैं पैदल चला जाऊँगा। But I am afraid to leave you boy, suppose you got lost और got bitten by the snake too. तो मिलवील ने कहा भैया मुझे मैं तुझे छोड़ने में डर लग रहा है, अगर मान लो कि किसी सांप ने तुमको काट लिया या तुम रास्ता भूल गए तो। I will take care, it might take me a long time to find the fawn. और उसने कहा कि मैं अपना ध्यान रखूँगा और हो सकता है कि मुझे उस हिरन के बच्चे को ढूंढने में ज़्यादा समय लग जाए। If he is wandered leave me off right here. और अगर कहता है कि आप मुझको जो है यहाँ पर छोड़ दो।
All right, but you take it easy now, you know north here and east. और वो कहता है ठीक है, बस इसको पर आराम से करना, और तुम्हें मालूम है कि इधर उत्तर है और इधर पूरब। There are and there that tall pine makes a bearing. So long, so long Millwheel, I am obliged. और, और वो कहता है देयर एंड देयर, और वहाँ मुझे वहाँ छोड़ दो। That tall pine makes a bearing, इसका मतलब देखिए act as a compass and helps to identify directions. ये जो टॉल लंबा सा पाइन का पेड़ है ये बिल्कुल डायरेक्शन का काम करता है कि मतलब यहाँ से कंपास की हमको दिशा बता देता है कि यहाँ पर इधर तरफ ईस्ट है, इधर वेस्ट है, ठीक है। जोड़ी के हिसाब से कि उस पोल टॉप, उस लंबे से पाइन के पेड़ को देख के, ताड़ के पेड़ को देख के वो डायरेक्शन पता कर सकता है। So long Millwheel, I am obliged. और कहता है कि मिलव्हील मैं आपका बहुत आभारी हूँ, मतलब कि आपने मुझे यहाँ तक छोड़ दिया। He waited, he waited for the sound of the hooves to end, then cut to the right. The scrub was still, only his own cracklings of twigs sounded across the silence. He wondered for an instant if he had mistaken his direction. See, mm, he waited for the sound of the hooves to end. और वो वहीं पर खड़ा रहा जोडी, जॉडी, और वो हूव्स होता है जो घोड़े के खुर होते हैं ना, जिन पे, जिनसे घोड़ा दौड़ता है, जो खुर लगे होते हैं उसके, तो और वो उन आवाज़ों को समाप्त होने की के, के लिए सुनता रहा कि जब तक वो उस घोड़े की आवाज़ बिल्कुल समाप्त नहीं हो गई वो वहीं खड़ा रहा। Then out to the right, फिर वहाँ से वो सीधे गया। द स्क्रब वॉज स्टिल, और वहाँ पर झाड़ी थी। Only his own cracklings of twigs sounded across the silence, और सिर्फ उसकी जो चटकने की आवाज़ थी ट्विग्स के, ट्विग्स होते हैं छोटी छोटी टहनियाँ जो झाड़ियों से निकली रहती हैं, हैं, बस वही उस साउंडेड अक्रॉस द साइलेंस, पूरे, अ, साइलेंस को तोड़ रही थी। यानी कि वहाँ एकदम शांति हो गई थी जंगल में, और सिर्फ जो वो उसके चलने से जो झाड़ियों की चरमराहट की आवाज़ आती है उसको क्रैकलिंग कहते हैं, तो बस वही साउंड थी। He wondered for an instant if he had mistaken the direction, और वो थोड़ा सा उसने सोचा एक इंस्टेंट, थोड़ा सा एक पल के लिए कि कहीं वो, अ, ड-, दिशा भूल तो नहीं रहा है। Now see the next. Then a buzzard rose in front of him and flapped into the air. Buzzard कहते हैं बच्चों जो बाज होता है ना, गिद्ध, वो buzzard rose in front of him, उसके सामने आया, and flapped into the air, और हवा में उसने पंख फड़फड़ाए। फ्लैप्ड होता है फड़फड़ाने को कहते हैं। He came into the clearing under the oaks, और वो अंदर जो है खुले जगह, अ, ओक के पेड़ होते हैं ना, ओक का पेड़ होता है, हिंदी में उसको शाह बलूत कहते हैं, हैं? और वो बिल्कुल ओक के पेड़ के नीचे आया। Buzzard sat in a circle around the carcass of the doe.
और जो जो बजट थी वो जो गिद्ध था वो एकदम सर्किल पे जितने भी वहाँ पर गिद्ध थे वो सारे एक सर्किल बना के उस जो कारकास होता है कि dead body of a animal है तो उस डो का जो जो उसकी माँ को मारा था ना तो उसके डेड बॉडी पड़ी तो उसके चारों तरफ बाज बैठे होते थे ना उसका मांस नोचने के लिए। They turned their heads on their long scrawny necks and hissed at him. और वे जो थे अपने सर को अपने मरियल सी जो उनकी गर्दन थी उसमें अंदर करके उसमें फुफकार रहे थे। चिड़ियों को होता है ना अपनी गर्दन बिल्कुल गर्दन में अपना सर एकदम गर्दन में घुसाए जाते हैं, फिर वही कह रहा है। He threw his bow at them and they flew into an adjacent tree. और उसने जो है एक पेड़ की शाखा टहनी जो थी, वो कहते हैं शाखा को ना, पेड़ की टहनी को जो है उनके ऊपर फेंका और वो बगल वाले ट्री पे सब उड़ गए गिद्ध। The sand showed large cat prints but the big cats killed fresh and they had left the doe to the carrion birds. और जो है जो जो ज़मीन पे जो बालू थी सैंड, उस पे निशान जो बने हुए थे, ए लार्ज कैट प्रिंट बने हुए थे। और but the big cats killed fresh, लेकिन जो बड़े बिग कैट होते हैं कि बड़े जानवर जो हैं वो फ्रेश खाते हैं, है ना, वो किसी का छूटा हुआ जो मांस पड़ा होता है वो सब नहीं खाते हैं। And they had left the doe to the carrion birds, और उन्होंने उसको जो कैरियन बर्ड्स होते हैं यानी कि यही यही सब जो सड़ा गला कैरियन होता है कि सड़ा गला मांस खाते हैं, तो उनके लिए छोड़ रखा था डो को, ठीक है। यानी कि बिग कैट जो जंगली जानवर होते हैं वो तुरंत मारते हैं और तुरंत खाते हैं, है ना। अगर कोई डेड पहले ही से जानवर मरा पड़ा हो तो वो उसको नहीं खाते। He parted the grass at the place where he had seen the fawn, और उसने जो है वहाँ पर पार्टेड होता है अलग की घास उस जगह से जहाँ पर उसने फॉन को देखा था। It did not seem possible that it was only yesterday, और it did not seem possible, तो उसने उस जगह से वो घास अलग की एंड जहाँ पर उसने हिरन के बच्चे को देखा था। It did not seem possible that it was only yesterday, और ऐसा कल ही की बात थी तो ऐसा महसूस नहीं हो रहा था। The fawn was not there है, तो वो लेकिन वो हिरन का बच्चा वहाँ नहीं था। ही सर्कल द क्लियरिंग, और उसने उस पूरा उस क्लियरिंग जितना भी वो सुनसान एरिया था खुला हुआ उसने पूरा घूम के देखा। There was no sound no sign, वहाँ पर कोई आवाज़ नहीं थी, कोई निशान नहीं था। The buzzard clacked their wings impatient to return to their business, और जो गिद्ध थे वहाँ पर जो बैठे हुए थे तो वो जो है बहुत ही अधीर हो रहे थे और तुरंत अपने बिजनेस में लग गए, यानी कि जो डो पड़ी हुई थी, जो मरी हुई हिरनी पड़ी हुई थी, उसको खाने में लग गए। He returned to the spot where the fawn had emerged. Emerge होता है प्रकट हुआ था, जहाँ पर देखा था, and dropped on all fours, और वो वापस उस जगह पर आया जहाँ पर उसने जॉडी, जहाँ पर उसने उस हिर, हिरन के बच्चे को देखा था, और and dropped on all fours, और वो उसने चारों अपने पैर तो ज़मीन पे होते ही, दोनों हाथ भी ज़मीन पे रखे, यानी कि चारों दोनों हाथ और दोनों पैर ज़मीन पे रखे, यानी जानवर की तरह जॉडी ने रखे हैं ना। और वो झुक के यानी कि study the sand for the small hoof print, और खुर के जो निशान थे, हूफ प्रिंट्स थे, खुर के निशानों के पैरों के, वो स्टडी कर रहा था, यानी कि वो नीचे झुक के उन्हें स्टडी कर रहा था कि वो हिरन का बच्चा किधर की तरफ गया, शायद कोई निशान मिल जाए। The night's rain had washed away all tracks except those of cat and buzzards, और जो है जो रात को जो बारिश हुई थी उससे सारे जो है निशान थे वो सब छूट गए थे, हट गए थे, सिवाय उन गिद्धों के निशान थे और कैट के निशान थे। यानी कि वो कोशिश कर रहा था वापस कि कि कोई छोटे हिरन के पैर के निशान दिख जाए तो वो उस दिशा में जाके उस फ़ोन को ढूंढ सके, और लेकिन वहाँ पर कोई आवाज़ नहीं थी, कुछ नहीं दिखाई दे रहा था। और उसकी मदर की जो हिरनी थी फ़ोन की, वो उसके तो उसकी उसकी वो डेड बॉडी पड़ी थी और उसके चारों तरफ गिद्ध बैठे थे उसको खाने के लिए। Movement directly in front of him startled him so that he tumbled backward. और एकदम से movement directly in front of him, एकदम से कुछ मूवमेंट हुआ एकदम उसके सामने और वो सरप्राइज हो गया, so that he tumbled backward, तो वो अचानक से पीछे से गिर गया। The fawn lifted its face to his, और जो है जो हिरन का बच्चा था उसने अपना फेस उसकी तरफ उठाया। It turned its head with a wide wandering motion and shook him through with the stare of its liquid eyes, और वो जो है उसको एकदम से कुछ हलचल सी हुई, वो भौचक्का हो गया, पीछे से एकदम से होने की वजह से गिर भी गया, टम्बल बैकवर्ड होता है, अचानक से लुढ़क भी गया वो। और एक जो है फ़ोन जो था वहाँ पर आया, उसने फेस उठाया और अपनी wandering motion and shook him through with the stare of its liquid eyes, और अपने लिक्विड आइज से, मतलब पानी भरी हिरन की आंखें बहुत फेमस होती है ना, बहुत सुंदर होती हैं, लिक्विड आइज से उसने उसकी तरफ देखा, गर्दन हिला के अपना, एंड it was quivering, और वो कांप रहा था। It made no efforts to rise और रन, और उसने जो है कुछ भी इफर्ट नहीं किया उसको उठने के और दौड़ने के।
Jody could not trust himself to move. और जॉडी भी जो थी अपने आप पे भरोसा नहीं कर पा रहा था कि वो हिले कि ना हिले। उसको लग रहा था कि कहीं हिलेगा तो कहीं ऐसा ना हो कि वो दौड़ के फिर से भाग जाए। ही विस्पर्ड इट्स मी. और उसने जो है हिरन के बच्चे से बुदबुदा के कहा, अरे ये मैं हूँ। The fawn lifted its nose scenting him. और उस हिरन के बच्चे ने अपनी नाक उठाई, उसको सूंघा। He reached out one hand and laid it on the soft neck. और वो उसके पास पहुँचा और उसने अपना जो है और हाथ जो है उस उसकी सॉफ्ट सी गर्दन पे रखा। The touch made him delirious. है डिलीरियस होता है कि बहुत ही एक्साइटेड होना। और उस जब जॉडी ने उसको बहुत प्यार से छुआ तो वो बहुत ही एक्साइटेड हो हो गया था। He moved forward on all fours until he was close beside it. और वो धीमे धीमे बिल्कुल जानवरों की तरह दोनों हाथ और दोनों पैर से चला, है ना, यानी कि वो खड़े होकर नहीं चला, बहुत धीमे धीमे उसके पास गया। और जब तक वो एकदम he was close beside it, उसके सामने बिल्कुल बिल्कुल करीब आ गया उस हिरन के बच्चे के। He put his arms around its body. फिर उसने जो अपने हाथ जो है उसकी बॉडी के चारों ओर रखे। A light convulsion passed over it but it did not stir. और एक और जब उसने उसको छुआ तो एक कन्वल्शन होता है, कपकपी सी, एक हल्की सी कपकपी जो है उसकी पूरी बॉडी में दौड़ गई। But it did not stir, लेकिन वो हिला नहीं। स्टर होता है हिला नहीं। He stroked its sides as gently as though the fawn were a china deer and he might break it. और सी द difficult word stroke होता है उसने सहलाया। ही स्ट्रोक्ड इट्स साइड्स, और उसने जो है हिरन के जो किनारे किनारे है सहलाया। As gently as though the fawn were a china deer. China deer होता है जैसे कि मिट्टी का बना हिरन, है ना। चाइना डियर का मतलब यहाँ पर है कि जैसे कि, और उसने इतना जेंटली उसके उस हिरन के बच्चे को सहलाया जैसे कि कोई मिट्टी का बना हुआ हो। And he might break it, और कहीं वो टूट ना जाए। Its skin was very soft, it was sleek and clean. और जो उस हिरन के बच्चे की स्किन थी, त्वचा, वो बहुत ही चिकनी थी। स्लीक होता है बहुत चिकनी, स्मूथ थी और साफ थी। And had a sweet scent of grass. और उसके पास से बहुत ही घास की भीनी भीनी खुशबू आ रही थी। ही रोज स्लोली, और वो धीरे से उठा। And lifted the fawn from the ground, और उसने उस हिरन के बच्चे को अपनी गोदी में उठा लिया। Its legs hung limply. Limply होता है बिल्कुल ढीले ढाले रंग, जिसमें कोई जान ना हो, ऐसे हिल रहे थे। जब उसने उठाया तो इस हिरन के बच्चे के ऐसे पैर बिल्कुल झूल रहे थे, ढीले ढाले। They were surprisingly long and he had to hoist the lawn the fawn as high as possible under his arm. और वो बहुत उसके जो पैर थे हिरन के बच्चे वो सरप्राइजिंगली लॉन्ग थे।
कि उसके उस हिरन के बच्चे के पैर जो काफ़ी लंबे थे और उसको इस आश्चर्य भी हुआ। And he had to hoist the fawn as high as possible under his arm, और इसलिए उसको जो है काफ़ी ऊंचे उठाना पड़ा कि कहीं झाड़ी वाड़ी उसके पैर में ना लग जाए ना, हिरन के छोटे से बच्चे के। He was afraid that it might kick and bleat at sight and smell of its mother. और उसको ये भी डर लग रहा था कि वो अपनी मदर की डेड बॉडी देखेगा ये फॉन, तो वो हो सकता हो कि वो उस पर किक मारे या वो ब्लीट करे, मिमी आए, है ना। ब्लीट उसकी आवाज़ को कहते हैं जो हिरन में आता है। और ये मिमी आएगा अगर जब वो अगर अपनी उसकी मम्मी को या उसकी मम्मी की को देखेगा या उनकी स्मेल महसूस करेगा। He skirted the clearing and pushed his way into the thick thicket. और थिकेट होती है झाड़ी को कहते हैं, और स्कर्टेड कहते हैं कि किनारे किनारे चलना, है ना। तो वो बहुत ही किनारे किनारे चल रहा था क्लियरिंग के, और pushed his way into the thicket, और अपना जो है झाड़ियों से निकल निकल के अपना रास्ता बना रहा था। मतलब कि वो उस गोदी में उठा के बहुत किनारे किनारे झाड़ियों से बचा के, और उसके लंबे पैर थे कहीं झाड़ियों में ना लग जाए तो बहुत बचा बचा के चल रहा था। It was difficult to fight through with his burden, और उसके लिए बहुत मुश्किल था कि वो झाड़ियों से फाइट भी कर रहा था, और विद दिस बर्डन यानी कि उस पूरा हिरन का बच्चा भी गोदी में लेता तो मुश्किल था। The fawn's legs caught up caught in the bushes and he could not lift his own with freedom. और जो है जो प्यारे हिरन के बच्चे के वो झाड़ियों में फंस गए, and he could not lift his own with freedom, और वो अपने पैर भी बहुत ही स्वतंत्रता के संग नहीं हटा पा रहा था, है ना, क्योंकि उसको भी देखे और अपने वो झाड़ियों का रास्ता भी बनाए तो उसके लिए थोड़ा मुश्किल हो रहा था। He try to shield its face from prick prickling vines, और वो, वो कोशिश भी कर रहा था कि अपने फेस को बचाने की, ताकि वो प्रिकलिंग वीन्स जो, जो पेड़ पौधे जंगल में इधर उधर लटके थे कहीं उसके प्रिक ना हो जाए, भुक ना जाए। Its heads bobbed with its stride, और बॉब्ड होता है कि छोटे बाल वाला, है ना, आप लोगों ने सुना होगा ना बॉब्ड हेयर, है ना, जिसके छोटे छोटे बाल होते हैं। और he had its head bobbed with its stride, और वो लंबे स्ट्राइड होता है लंबे लंबे डग भरना, और वो छोटे छोटे बाल वाला और लंबे लंबे डग भरता हुआ जॉडी अपना जा रहा था। His heart thumped with the marvel of its acceptance of him, और थम्प्ड होता है कि धड़क रहा था, विद द मार्वल, उस इस आश मार्वल होता है कि आश्चर्य में पड़ा हुआ, of its acceptance of him, कि उसको वो एक्सेप्ट हो, कि उसने उसको एक्सेप्ट कर लिया, कि हिरन ने भी उसको एक्सेप्ट कर लिया, इस बात से उसका दिल धड़क रहा था।
और आश्चर्य भी था। He reached the trade trail trail होता है जो पगडंडी होती है जंगल में कि जहाँ पर ज़्यादा चलते लोग तो वो हमें एक रास्ता सा बन जाता है। तो he reached the trail and walked as fast as he could until he came to the intersection with the road home. और वो बहुत उस रास्ते पे आया, बहुत जल्दी जल्दी जितनी जल्दी वो चल सकता था उतनी जल्दी जल्दी चल के इंटरसेक्शन पे आ गया, यानी चौराहे पे आ गया और विद द रोड होम और उस सड़क पे आ गया जो सड़क उसके घर को जाती थी। He stopped to rest and set the fawn down on its dangling legs. Dangling legs होते हैं कि बहुत बहुत झूलते हुए ना, ढीले ढाले, और वो थक गया था और उसको थोड़ी देर आराम करने के लिए बैठ गया और उसने उस हिरन के बच्चे को भी नीचे रखा उसके झूलते ढीले ढाले पैरों से। It wavered on them, और जब उसने हिरन के बच्चे को नीचे रखा तो वो अपने पैरों में ताकत नहीं थी, तो मतलब डगमगा रहे थे, हिलते हुए थे, तो वो उन पर डगमगाया। It looked at him and bleated, और उस हिरन के बच्चे ने जो है जॉडी को देखा और मेमियाया। He said enchanted, और उसने कहा इंचेंटेड मंत्रमुग्ध होना। इंचेंटेड होता है कि किसी बात को देख के बहुत ही खुश हो जाना, मंत्रमुग्ध हो जाना। I will carry you after I get my breath, मेरी सांस आ जाए फिर मैं तुमको ले लूँगा, मैं तुमको ले जाऊँगा, है ना। क्योंकि जब वो हिरन में, में आया, कह रहे मुझको रख दिया है, गोदी गोदी जाना था उसको, है ना। तो वो में में आया तो उसने कहा अरे भाई, और उसको बहुत अच्छा लगा, इंचेंटेड होता है इस बात से, लेकिन उसने कहा कि अरे भैया सांस आ जाने दो फिर ले लूँगा, ठीक है। He remembered his father saying that a fawn would follow if it had first been first been carried. फिर उसको एकदम से उसके पापा की बात याद आई कि हिरन का बच्चा जो है पीछे पीछे आ जाता है अगर आप पहली बार उसको ले जाएँ तो। He started away slowly, और उसने धीरे धीरे चलना शुरू किया। The fawn started after him, और वो फॉन ने, उस हिरन के बच्चे ने भी उसके पीछे पीछे आने लगा। उसके पापा ने कहा था ना, अभी हम लोग ने पढ़ा। He came back to it, और वो वापस उसको पास आया, एंड स्ट्रोक्ड इट, और उसको सहलाया, एंड वॉक्ड अवे अगेन, और फिर चला। It took a few wobbling, वो उस, और वो जो उसने एक दो बार डगमगाया हिरन का बच्चा। Steps forward toward him and cried piteously, और, और जो उसने जैसे ही पैर बढ़ाया तो बहुत ही, बहुत ही दयनीय दशा में उसने चिल्लाया, मतलब कि वो चल नहीं पा रहा था। It was willing to follow him, it belonged to him, it was his own. और वो उसको जो है वो चाहता था कि उसके पीछे पीछे चलना, और वो उसका था, यानी फॉन का बच्चा, है ना। It was his own, वो उसका अपना था। He was light headed with his joy, और वो जो था जॉडी बहुत ही अब लाइट हेडेड फील कर रहा था, है ना। Light headed, unable to think clearly, है ना, कि सोच नहीं पा रहा था कि भैया हिसाब। He wanted to fondle it, और वो उसको फॉन्डल इट होता वो उसको पुचकारना चाहता था। To run and romp with it, romp होता है टू प्ले, है ना, खेलना, और वो उसके संग दौड़ना चाहता था, खेलना चाहता था।
To call to it to to call to it to come to him, और उसको बुलाना चाहता था। He dared not alarm it. He picked it up and carried it in front of him over his two arms, और फिर उसने उसको उठा लिया और अपने दोनों बाहों में ले लिया। It seemed to him that he walked without effort, और उसने इस उसको लगा हिरन के बच्चे को कि हाँ अब वो बिना प्रयास के चल सकता है। His arms began to ache and he was forced to stop again, और उसकी जो है जॉडी की बाहें जो थी एक करने लगी थी, दर्द करने लगी थी, और उसको ऐसा लग रहा था कि भैया उसको फिर से जो है थोड़ा सा रुक जाना चाहिए। When he walked on the fawn followed him, और, और वो जब उसने चलना शुरू किया तो उस हिरन के बच्चे ने उसको फॉलो करना शुरू कर दिया। He allowed it to walk a little distance, और उसने थोड़ी देर तो उसको, थोड़े दूर तक तो उसको अलाउ किया कि चल के आ जाए। Then picked it up again, और फिर उसको गोदी में ले लिया हिरन को। The distance home was nothing, दूरी घर ज़्यादा दूर घर नहीं बचा था। He could have walked all day and into the night, और वो जो है वो पूरी दिन पूरी रात चल सकता था। Carrying it and watching it follow, और उसको साथ लेके और, और देखते हुए कि वो फॉलो कर रहा है कि नहीं। He was wet with sweat but a light breeze blew through the June morning, और वो बिल्कुल पसीने से गीला हो गया था और एक हल्की सी ब्रीज़, ठंडी ठंडी ब्रीज़ होती, ठंडी ठंडी हवा और जून की मॉर्निंग में ब्लू मतलब बह रही थी। कूलिंग हिम, और जो जिसने, जिसने जिससे वो काफ़ी ठंडा महसूस किया। जून अदरवाइज़ तो बहुत गर्मी होती है जून में, है ना, लेकिन उस ब्रीज़ से उसने काफ़ी कूल महसूस किया ठंडी ठंडी हवा से। The sky was as clear as a spring water in a blue china cup, और आसमान एकदम साफ था। He came to the clearing, वो एकदम खुले जगह पे आया। It was fresh and green after the night's rain, और जो, जो खुली जगह थी एकदम साफ थी, हरी थी, क्योंकि रात की बारिश के बाद, है ना, जब रात की बारिश होगी तो सब पत्तियाँ आती हैं, सब धुली साफ़ सुथरी हो जाती है ना, फ्रेश लगती, तो वैसे ही था मौसम। He fumbled with the latch and was finally obliged to set down the fawn to manage it. और फम्बल्ड होता है कि टटोलना किसी चीज़ को, लैच उसने घर की जो चिटकनी थी ना, लैच कहते हैं जो कुंडी लगाते हैं चिटकनी, तो उसने कुंडी टटोली and was finally obliged to set down the fawn to manage it, और उसको फाइनली उसको जो फॉन के बच्चे को नीचे उतार के रख दिया।
Then he had an idea, तब उसको एक आइडिया आया। He would walk into the house into Penny's bedroom, कि वो सीधे जो है पापा के बेडरूम में जाएगा with the fawn walking behind him, और जो हिरन का बच्चा है वो उसके पीछे पीछे चल के आएगा। But at the steps the fawn balked and refused to climb them. लेकिन जब वो सीढ़ी पे आया, पहुँचा, तो वो फॉन का बच्चा तो, तो बाल्क होता अड़ गया और उसने सीढ़ी चढ़ने से मना कर दिया। He picked it up and went to the father's, और उसने फिर से उसको उठाया और कम फादर के पास गया। Penny lay with closed eyes, और उसके पापा जो थे आँख बंद करे हुए लेटे थे, यानी कि वो घर पहुँच गया था। जोडी's कॉल्ड, पा लुक, और उसने जोडी ने कहा पापा देखिए। पेनी टर्न his head, और उसके पापा ने अपना सर घुमाया। Jody stood beside him, Jody जो थे उसके उनको बिल्कुल पास खड़ा था। The fawn clutched hard against him, और जो फॉन जो था क्लच्ड था, पकड़े हुए था, बिल्कुल उसने कस के फॉन को पकड़ा हुआ था। It seemed to Penny that the boy's eyes were as bright as the fawn's, और पापा को ऐसा लगा दोनों को देख के कि उस लड़के की भी आँखें उतनी ही ब्राइट थी जितनी कि फ़ॉन की थी, यानी कि दोनों में आपस में मिल गए तो उनकी चमक महसूस की उसके फादर ने। He said I am glad you found him, और उनके पापा ने कहा कि मैं बहुत खुश हूँ कि तुमने उसको पा लिया है। Jody then went to the kitchen, और जोडी जब फिर किचन में गया, the fawn wobbled after him, और वॉबल्ड होता है थोड़ा डगमगाता हुआ, वो हिरन का बच्चा भी उसके पीछे हो गया, क्योंकि अब वो जहाँ जहाँ जाता था वहीं वहीं जाएगा ना, फॉलो कर रहा था वो। A pan of morning's milk stood in the kitchen safe, और सुबह का जो दूध था एक बर्तन में सेफ्टी के संग रखा हुआ था। The cream had risen on it, और उसके ऊपर क्रीम आ गई थी। अगर आप गर्म दूध को रख दे तो उसके ऊपर मलाई सी जम जाती है ना, तो वो वही कह रहा है कि the cream had risen on it. He skimmed the cream into a jug, और उसने मलाई हटाई, जग मलाई हटाई। He poured milk into a small gourd, gourd एक बोल टाइप को, को कहते हैं, गाउड को है, और उसने दूध जो था एक बाउल में डाला। He held it out to the fawn, और वो उस फ़ोन को पकड़े था। ही बटेड इट, और उस सडनली, और उसने जो है हल्का जो उस फ़ोन ने, इट है जो है वो जानवरों के लिए यूज़ होता है, इट बटेड, उसने हल्का सा धक्का मारा, बटेड होता है धक्का मारा अचानक से, स्मेलिंग द मिल्क, और दूध सूंघा। He he saved it precariously from spilling over the floor, और उसने जब एकदम से धक्का मारा उसको सूंघने के लिए तो जो जॉडी था उसने सेव कर लिया दूध, नहीं तो वो ख़तरनाक ढंग से सारी जगह ज़मीन पे फैल गया होता है, मतलब सारा गिर गया होता है, प्रिकेरियसली होता है ख़तरनाक ढंग से ना, अगर तो उसने बचा लिया, लेकिन नहीं तो वो धक्के से सारा गिर सकता था। It could make nothing of the milk to the gourd, और It could make nothing to the milk in the gourd, लेकिन उसने जो है दूध के संग कुछ नहीं किया, उसको पीने ही नहीं आता था। He dipped his fingers in the milk and thrust them into the fawn's soft wet mouth. और जॉडी ने क्या किया कि फिर उसने अपनी उंगलियाँ जो थी उस बर्तन में दूध में भिगोई जॉडी ने अपनी, और उन उंगलियों को उसके गीले गीले मुंह में अंदर चटा दिया, यानी अपनी उंगलियां दूध में भीगी हुई और दूध उसके मुंह में चटा दिया उंगलियों से अपनी। It sucked greedily, और उसने जो है बहुत ही चूस लिया, बहुत ही ला, लालच के संग उसको अच्छा लगा। When he withdrew them, और जब वो देम या तो यहाँ पर उंगलियों से, और जब उसने उनकी उंगलियां निकाली इस हिरन के मुंह से, it ब्लीटेड, वो मिमियाने लगा, उसने मिमियाया फ्रैंटिकली एंड बटेड हिम, और बिल्कुल पागलपन से धक्का मारने लगा कि मतलब उसको और चाहिए था और दूध पीना था। He dipped his fingers again and as the fawn sucked, और फिर से उसने अपनी उंगलियां भिगोई एंड और जैसे कि फॉन ने जैसे ही उसको सक कर लिया, चूस लिया, he lowered them slowly into the milk, और धीरे धीरे उसने उसकी उसको जी में नहीं दूध की तरफ झुकाया। And the fawn blew and sucked and snorted, और जो फॉन था उसने सारा दूध सक कर लिया, चूस लिया, एंड स्नॉटेड, सूंघा और चूस लिया। It stamped its small hooves, और इम्पेशेंटली, और वो जो था स्टैम्प होता है कि पैरों से उछलने लगा, खलबली भगदड़ करने लगा, और अपने छोटे छोटे जो खुर थे उसके पैर थे तो उस पर उछलने लगा बहुत इम्पेशेंटली, बहुत अधीर होके। As long as he held his fingers below, और जैसे ही उसने अपने फिंगर्स नीचे रखी, the level of the milk, अपने जो जहाँ पर दूध था ना उसी उसी के पर अपनी उंगलियाँ लेके आया। The fawn was content, और जो और जो है वो हिरन का बच्चा खुश था। It closed its eyes dreamily, और उसने अपनी आंखें बंद की जैसे कि कोई सपना दिख रहा हो। It was ecstasy to feel its tongue against his hand, और एकास्टेसी होता है बच्चों कि बहुत ही आनंद जब मिलता है तो बहुत ही मज़ा जब आता है तो to feel its tongue against his hand, और वो उसको बहुत आनंद मिल रहा था जब वो अपनी जबान से उसके हाथ को छू रहा था। Its small tail flicked back and forth, और उसकी छोटी सी पूंछ जो थी आगे पीछे हिल रही थी। The last of the milk vanished in a swirl of foam and gurgle, और जो थोड़ा सा जो दूध बचा था वो भी चक्कर खाता हुआ गड़गड़ाहट के संग उसने पी लिया था। और इस तरह से जॉडी जो था फॉन को अपने घर ले आया था उसको पला पालने के लिए, बड़ा करने के लिए। ठीक है, तो it shows कि जॉडी काफ़ी काइंड हार्टेड था और उसने अपने उसकी मदर को और उसके फादर ने मारा था अपनी जान बचाने के लिए, तो उसने उसके बच्चे की जिम्मेदारी ली, है ना। मैंने इसके क्वेश्चन आंसर इसी चैनल में अपलोड कर दिए और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे लेसन्स के लिंक हैं, आप वहाँ से उसके थ्रू डिस्क्रिप्शन बॉक्स के थ्रू सारे लेसन्स को वहीं से चेक कर सकते हैं। Thank you so much.